Hello friends, welcome back to my channel. तो आज का जो ये केक का वीडियो है ये मदर्स डे स्पेशल केक है। हाफ के जी का केक बनाएंगे चॉकलेट फ्लेवर में, साथ ही यहाँ पे हम कपकेक भी बनाने वाले हैं। तो ये एक कॉम्बो केक है, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और लास्ट में comment करके ज़रूर बताइएगा ये केक की डिज़ाइन आपको कैसी लगी। और काफ़ी यूनिक फ्लेवर मैं इस केक में यूज़ करने वाली हूँ, तो वीडियो को ज़रूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो को हमने शुरुआत तो कर ही लिया है। यहाँ पर हाफ के जी बनाने के लिए मैं ले रही हूँ दो सौ ग्राम चॉकलेट प्रीमिक्स। मैं हाफ के जी के लिए 200 ग्राम ही प्रीमिक्स लेती हूँ, चाहे वो चॉकलेट केक हो या वो वनीला केक हो। एक चम्मच इसमें आपको ऑयल डाल देना है। रिफाइंड ऑयल मैंने यहाँ पे यूज़ किया है, आप कोई भी फ्लेवरलेस ऑयल यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, बटर भी यूज़ कर सकते हैं। बस आपको ऑयल वही यूज़ करना है जिसमें कोई भी फ्लेवर ना हो। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के यहाँ पे मैं यहाँ पे हम एक मस्त वाली बैटर बनाएंगे। बिल्कुल लम्प्स फ्री बैटर, कोई भी उसमें गुठलियाँ वगैरह नहीं होनी चाहिए। और एक साथ आप ज़्यादा पानी मत डाल देना बैटर में, नहीं तो आपकी जो बैटर है ज़्यादा फ्लोई हो जाएगी। और बैटर जो हमें ज़्यादा फ्लोई भी नहीं बनाना है और ज़्यादा थिक भी नहीं बनाना है। परफेक्ट कंसिस्टेंसी का आपको बैटर बना के कंप्लीट करना है। यहाँ पे जो आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो मेरी बैटर की कंसिस्टेंसी है ये बिल्कुल रिबन कंसिस्टेंसी है और इसी कंसिस्टेंसी के साथ आपको बैटर बना के कंप्लीट करना है। हाफ के जी के लिए जनरली मैं सिक्स इंच का मोल्ड यूज़ करती हूँ, बट आज का जो ये केक है मैं इसमें थोड़ी हाइट देने वाली हूँ, इसलिए मैंने यहाँ पे फाइव इंच का टिन यूज़ किया है। और इसको मैंने अच्छे से ऑयल से ग्रीस करके मैदे की डस्टिंग की है और इसमें मैं ये डाल दूँगी अपने सारे बैटर। आप चाहो तो बटर पेपर लगा लेना, बट मैं बटर पेपर बहुत कम यूज़ करती हूँ। मैं इस तरीके से मैदे की डस्टिंग कर लेती हूँ, जिससे कि जो मेरा केक है वो काफ़ी इजी तरीके से डीमोल्ड हो जाता है। अब केक तो हमने बेक करने के लिए रख दिया है। अब यहाँ पे हम कपकेक की तैयारी करेंगे। तो सेम बाउल में मैंने यहाँ पे ले लिया है एक कप चॉकलेट प्रीमिक्स। कप जो मेरा है ये 240 फोर्टी एम एल का है और ग्राम में आप देख सकते हो कि 180 ग्राम हमने यहाँ पे प्रीमिक्स लिया था। और इससे हमारा जो केक बेटर है ये हम बना के कंप्लीट कर लेंगे। और यहाँ पे मुझे पाँच ही कप केक बेक करने थे, तो मैंने 180 ग्राम प्रीमिक्स लिया था, बट क्या था ना लास्ट में थोड़ा सा प्रीमिक्स और बच गया था, तो मुझे यहाँ पे छः कप केक बनाने पड़े। तो पाँच कप केक तो मैंने कस्टमर को दे दिया था और एक कप केक जो बच गया वो मैंने खुद खा लिया। काफ़ी अमेजिंग केक लगा मुझे। तो चलिए यहाँ पे कपकेक को भी फिल कर लेंगे। हाफ ही यहाँ पे फिल करना है आपको, ज़्यादा जो आपको बैटर है वो पूरा ऊपर तक नहीं भरना है कपकेक में, नहीं तो वो ओवरफ्लो हो जाएगा बेक होने के बाद। और यहाँ पे कुछ इस तरीके से मैं टिन में रख के ही कपकेक को बेक करती हूँ। तो चलिए केक और कपकेक दोनों को बेक कर लेते हैं। और यहाँ पे जो ये केक है मेरा और जो कपकेक है ये दोनों ही अच्छे से बेक हो गया है, आप देख पा रहे हो। और मैंने इसको अच्छे से ठंडा भी कर लिया है। उसके बाद मैं इसको कर लूँगी आइसिंग। तो ये देख सकते हो कितना इजी तरीके से डिमोल्ड हो डिमोल्ड हो गया। बस आपको हल्का हल्का साइड से इसको टैप करना है और काफ़ी इजी तरीके से अगर आप मैदे के डस्टिंग करते हो अपने केक टिन में तो काफ़ी इजी तरीके से डिमोल्ड हो जाता है। अच्छा, मैंने एक दो बार ना ट्राई किया है कि सिर्फ ऑयल लगा के मैंने एक दो बार बैटर डाला था, तो मेरी जो बैटर थी वो चिपक जा रही थी टिन के साथ, तो मुझे वो बेस्ट नहीं लगा। बहुतों की नहीं चिपकती है, तो ये देख लेना आपका प्रीमिक्स आप किस तरीके से काम करता है आपके साथ। मुझे तो मेरा प्रीमिक्स सिर्फ ऑयल लगाने के साथ में नहीं काम किया, तो मैं मैदे की एडजस्टिंग कर लेती हूँ और इसी तरीके से जो मेरा केक है वो डीमोल्ड हो जाता है। तो चलिए केक को हमने यहाँ पे कटिंग तो मैंने तीन ही लेयर की है, क्रीम भी मुझे इस केक में काफ़ी कम लगाना है। तो केक को कर लेते हैं असेंबल। यहाँ पे अभी मैंने जिस केक पे मुझे इस, जिस बोर्ड पे मुझे इस केक को शिफ्ट करना है, अभी मैंने वो वाली बोर्ड नहीं ली है। अभी मैं यहाँ पे बना रही हूँ, बस इस केक को मुझे किसी और बोर्ड पे मैं यहाँ पे बना रही हूँ और इसको फिर मुझे बाद में किसी और बोर्ड पे शिफ्ट करना है। तो पहले मैं यहाँ पे इस केक को बना के कंप्लीट करती हूँ। सोकिंग हमने सिंपल नॉर्मल पानी से ही किया है। यहाँ पे मैंने शुगर सिरप का आज यूज़ नहीं किया क्योंकि ये जो केक था ना, ये मेरी एक फ्रेंड की मॉम का बर्थडे था, तो उनको था कि उनको है कि आप हमेशा हमें थोड़ी सी उनको यूनिक फ्लेवर चाहिए होती है। और ये जो फ्लेवर है ये मैंने पिछली वीडियो में आप लोग के साथ शेयर किया है, ड्रीम टीन का, dream tin sorry dream cake मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है। उसमें मैंने ये फ्लेवर यूज़ किया था जो कि ये चॉकलेट केक में यूज़ होता है और ये कुकी क्रीमी फ्लेवर है, काफ़ी यूनिक सा फ्लेवर है, ये बड़ा मस्त लगता है खाने में। इसमें जो ओरियो के चंक्स आते हैं ना, आ, मतलब मज़ा आ जाता है खाने में। तो चलिए यहाँ पे फ्रेंड का ही था तो उन्होंने कहा जो तुमको अच्छा लगे वो तुम बना देना, और थोड़ा सा अलग फ्लेवर भी था तो उनको मैंने ये फ्लेवर सजेस्ट किया कि आप ये बना लो, बड़ा ही मस्त फ्लेवर है और आपको पसंद भी आएगा। तो उन्होंने कहा ठीक है, जो अच्छा लगे आप बना देना। तो बस मैंने यहाँ पे अच्छे से यहाँ पे जो भी मैंने यूज़ किया है वो अच्छी खासी क्वांटिटी मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। और जो गनाश है वो भी मैंने यहाँ पे एक चम्मच या दो चम्मच, जितना आपको टेस्ट पसंद हो उस हिसाब से आप डाल सकते हो। जिस हिसाब से आपके कस्टमर आपको पैसे दे रहे हैं उस हिसाब से आप अपने केक में चीज़ें यूज़ किया करो, चाहे वो कुछ भी आप यूज़ कर रहे हो, नॉर्मल केक बना रहे हो तो क्रशेज वगैरह अच्छी खासी क्वान्टिटी में यूज़ किया करो कि कस्टमर को जो टेस्ट है वो उनको पता चले कि हाँ हम ये केक खा रहे हैं और उनको केक का जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा लगे। चॉकलेट केक बना रहे हो तो गनाश लगा रहे हो तो अच्छी खासी क्वांटिटी में लगाओ, क्योंकि क्वांटिटी अगर आप दोगे, टेस्ट अच्छी दोगे तो कस्टमर आपके पास दोबारा आएंगे। सेम प्रोसेस अपने सेकंड लेयर के ऊपर ही करना है। क्रीम मैं बहुत ही कम लगा रही हूँ, आप ये मत कहना कि आपने बहुत ही कम क्रीम लगाई है। और क्रीम लगाने के बाद आप देख सकते हो कि मैंने पाइपिंग बैग से इस तरीके से बाउंड्रीज बना दी है कि जो इसके अंदर हम ये चीज़ें जो फिल करेंगे वो बाहर की तरफ ना निकले। तो अगर आप भी कुछ ज़्यादा क्वान्टिटी में कुछ चीज़ें फिल करना चाहते हो तो पहले आप इस तरीके से बाउंड्री बना लेना, उसके बाद ही आप कुछ भी फीलिंग यूज़ कर रहे हो तो इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हो। नहीं तो जो आप अंदर में अगर आप गनाश की क्वांटिटी ही अगर आप ज़्यादा डालना चाहते हो तो बाउंड्री बना के ही डालना, नहीं तो जो आपकी गनाश है या जो भी चीज़ें आप डालना चाहते हो वो बाहर की तरफ निकलने की निकल जाएगा। तो मेरे साथ भी कुछ ऐसे ही हो रहा था और आप देख सकते हो कि हल्का हल्का जो बाहर था ना वो निकल रहा था, फिर भी मैंने इसको फटाफट से क्रम कोट करके फ्रिज में रख दिया था पंद्रह बीस मिनट के लिए, जिससे कि जो भी मैंने इसके अंदर यूज़ की है वो अच्छे से क्रीम और स्पॉन्ज के साथ वो सेट हो जाए और फिर बाहर की तरफ में ना निकले। तो मैं तो यहाँ पे अभी फ़िलहाल वाइट व्हिप क्रीम के साथ ही केक को फिनिशिंग करूँगी। कलर वाली क्रीम भी मुझे इसमें यूज़ करनी है, तो कलर वाली क्रीम मैं बहुत ही कम यूज़ करने वाली हूँ, तो इसलिए मैं पहले यहाँ पे अच्छे तरीके से वाइट क्रीम के साथ ही केक को फिनिशिंग करूँगी। तो ज़्यादा फिनिशिंग करने की भी यहाँ पे मुझे कोई ऐसी ज़रूरत तो नहीं थी, बट हाँ मैंने सोचा चलो इसको अच्छे से फिनिशिंग कर देते हैं। तो स्क्रैपर वगैरह की सहायता से मैंने साइड वॉल को अच्छे से फिनिशिंग की है, ऊपर में जो भी एक्स्ट्रा क्रीम आ रही है उसे मैंने क्लीन कर लिया है। तो वाइट क्रीम के साथ मैंने यहाँ पे केक को कर लिया था अच्छे से कवर। अब मुझे यहाँ पे कलर वाली क्रीम यूज़ करनी है, तो मैंने ले ली है थोड़ी सी क्रीम और उसमें मैंने ये डाल दिया है pink colour, dark pink colour है ये, और ये सेवन सी ब्रांड का कलर है। आप किसी भी ब्रांड का कलर यूज़ कर सकते हो। तो कलर वाली क्रीम आप कोशिश किया करो कि कम ही यूज़ करने के लिए, क्योंकि वैसे तो ब्रांडेड जो कलर होते हैं उनसे क्रीम कड़वी तो नहीं होती है जितनी होनी चाहिए, कड़वी नहीं होती है, पर थोड़ी सी जो टेस्ट है ना क्रीम की वो अलग हो जाती है। मतलब एक जो मीठापन होता है ना क्रीम का वो थोड़ा सा डिफरेंट हो जाता है। तो अगर आपके कस्टमर भी कहते हैं कि नहीं उनको डार्क कलर ज़्यादा चाहिए केक में, तो आप इस तरीके से कर सकते हो। पहले आप वाइट क्रीम के साथ केक को अच्छे से कवर कर लो, उसके बाद बहुत ही पतली, और आप देख ही सकते हो कि मैं यहाँ पे कितनी पतली लेयर लगा रही हूँ जो मेरी यहाँ पे कलर वाली क्रीम है। एक्चुअली मेरी जो फ्रेंड थी उनकी मॉम का बर्थडे था और ये मैंने केक लगभग मैं आप लोग के साथ जब मैं आज शेयर कर रही हूँ तो ये केक मैंने एक हफ़्ते पहले बनाया था। तो मैंने सोचा चलो इसको मैं आप लोग के साथ Mother's Day Special पे शेयर करूँगी, क्योंकि बर्थडे का था तो आप भी इस केक को बना सकते हो। जैसे कि कल मदर्स डे है तो आपके पास भी कुछ इस तरीके का ऑर्डर आता है तो आप अपने कस्टमर को इस तरीके कॉम्बो केक सजेशन कर सकते हो या आप खुद भी ट्राई कर सकते हो। तो चलिए यहाँ पे जो हमारी कलर वाली क्रीम थी इससे भी मैंने केक को अच्छे से फिनिशिंग कर लिया है। थोड़ी सी पता नहीं कैमरे में आपको कैसी कलर दिख रही है मुझे नहीं पता, बट आप यहाँ पे देख सकते हो कि इसकी एक्चुअल जो कलर है वो यहाँ पे यही है। और वीडियो के एंड में भी आपको मैं दिखा दूँगी कि इसकी जो एक्चुअल कलर है वो क्या है। तो कलर वाली क्रीम से मैंने केक को कर लिया था फिनिशिंग और मैंने फ्रिज में रख दिया सेट होने के लिए। अब यहाँ पे हम कर लेते हैं अपनी कपकेक की तैयारी। तो कपकेक के अंदर भी मुझे फिलिंग यूज़ करना है, तो मैंने क्या किया था, स्पॉन्ज को हल्का हल्का ये नोजल से आप देख सकते हो इस तरीके से हम यहाँ पे कैविटी बना लेंगे। और इसके अंदर आप कुछ भी यूज़ कर सकते हो, गनाश यूज़ कर सकते हो या जिस फ्लेवर का आप केक बना रहे हो उस वो फ्लेवर यूज़ कर सकते हो, क्रशेज यूज़ कर सकते हो, वो भी काफ़ी अच्छा टेस्ट देता है अगर आपको इसके अंदर कुछ फीलिंग यूज़ करनी है तो। नहीं तो आप डायरेक्ट क्रीम से यहाँ पे भी कपकेक को आप बना सकते हो। तो मैंने सोचा चलो थोड़ी सी गनाश बची है तो इसको भी इसमें यूज़ कर लिया जाए, बचा के मैं क्या ही करूँगी, तो बस यहाँ पे मैंने यूज़ कर लिया। और वैसे किसी और कस्टमर को मुझे देना नहीं था, फ्रेंड को देना था, तो मैंने सोचा चलो उनको अच्छे से बना के दे दें। और प्राइस वगैरह का मुझे टेंशन नहीं था क्योंकि मैंने उनसे इस केक का ज़्यादा प्राइस नहीं लिया था। बस जो चीज़ें मैंने इसमें यूज़ की हैं वही मैंने यहाँ पे उनसे प्राइस लिया और वैसे तो वो पूरा ही मुझे दे रही थी, उन्होंने कहा कि तुम्हारा मतलब कि जो है केक का प्राइस वो ले लो, बट हमने कहा नहीं, ज़्यादा देने की ऐसी कोई ज़रूरत नहीं है। तो चलिए यहाँ पे जो हमारी कप केक थी उसमें मैंने गनाश वगैरह डाल के उसको मैंने वापस से स्पॉन्ज जो हमने निकाला था उससे मैंने वापस से वहीं पे सेट कर दिया। कप केक को हमने रख दिया साइड और यहाँ पे जो हमारी केक है ये हल्की सी सेट हो गई है। मतलब आधा घंटा मैंने इसको फ्रिज में रखा था। जब तक मैं अब कप केक की कैविटी वगैरह बनाई, गनाश मैंने उसमें डाला, तब तक मैंने यहाँ पे केक को फ्रिज में रख दिया था, क्योंकि गर्मी काफ़ी है तो मैं रिस्क नहीं लेना चाहती कि क्रीम जो मेरी केक है वो बिगड़ जाए। तो यहाँ पे देख सकते हो कि मैं इसको स्क्वायर बोर्ड पे शिफ्ट कर रही हूँ और मुझे इसके केक के चारों तरफ में कोई बॉर्डर वगैरह नहीं बनाना है। और इस तरीके का जो कॉम्बो केक होता है ना, इसकी बॉक्सेस आती हैं जिसमें कि कप केक भी रहता है और केक भी रहता है। तो जो मुझे फ्रेंड ने मुझे फ़ोटो भेजा था उसमें वही था, मतलब जो केक और कप केक का बॉक्स आता है ना, उसी तरीके से उसमें था। मगर मुझे वैसे नहीं देना था क्योंकि मुझे <laughs> मेरे पास वो बॉक्स नहीं थी। तो मैंने क्या किया, यहाँ पे ये वाला जुगाड़ अपनाया। मैंने कहा चलो इसको स्क्वायर बोर्ड पर शिफ्ट करेंगे और हाफ के जी का केक बना देंगे और जो चार पाँच छः जितना वो कप केक कहेंगी मैं यहाँ पे उतनी अरेंज कर दूँगी। तो जो उन्होंने पिक्चर भेजा था उसमें पाँच ही कप केक थे, तो मैंने भी यहाँ पे पाँच ही कप केक अपनी फ्रेंड को दिया, क्योंकि उनको बस था कि हमें थोड़ा सा पिक्चर विक्चर क्लिक करवाना है। और जैसा मतलब आप कह सकते हो कि जैसा उन्होंने मुझे फ़ोटो भेजा मैंने उनको वैसा बना के दिया। कलर कॉम्बिनेशन भी सेम था और जो मेरी यहाँ पे कलर है ना, ये थोड़ी सी उनके केक में थोड़ी सी डार्क कलर थी, बट क्या कहते हैं, अब इंटरनेट से लोग फ़ोटो तो भेज देते हैं बट उनको ये पता नहीं होता है कि ये सब फ़िल्टर का कमाल होता है, उससे लाइट कलर डार्क कलर आ जाता है। तो चलिए वो तो बात की बात है। फ़िलहाल यहाँ पे मैंने जो केक है उसको कंप्लीट किया था। एन वन की नोजल से मैंने रोजेस्ट बना लिए, सिक्स बी नोजल से मैंने पीच कलर की क्रीम बनाई थोड़ी सी और उससे मैंने कुछ यहाँ पे राउंड सर्कल बना लिया और कुछ यहाँ पे मैंने स्टार बना दिए। तो आप देख लेना किस तरीके से आप डिज़ाइन बनाना चाहते हो, सेम डिज़ाइन भी आप बना सकते हो। वैसे मैंने इस केक की फ़ोटो मैंने इंस्टाग्राम पे भी पोस्ट कर दी है, तो आप वहां से भी पिक्चर देख के इस केक को सेम बना सकते हो। कप केक को हमने बोर्ड के ऊपर अरेंज कर लिया। किस तरीके से मैंने अरेंज किया वो आपने वीडियो में देख ही लिया होगा। नीचे की तरफ में आपको एक पतली वाली टेप लगानी है जिससे कि जो आपकी कप केक है वो बोर्ड से फिसले ना, तो कितना भी दूर कस्टमर ले जाएगा तो जो आपकी कप केक है वो बोर्ड से नहीं इधर उधर खिसकेगी। तो इस तरीके से आप कर सकते हो। यहाँ पे मेरे पास पिंक कलर की क्रीम बच गई थी, तो मैं ज़्यादा कप केक में पिंक कलर की ही क्रीम यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि पीच कलर की जो क्रीम थी वो जस्ट थोड़ी सी बची थी। तो मैंने कोशिश किया कि पिंक वाली जो कलर की क्रीम है इसी से कप केक को कंप्लीट किया जाए और जो थोड़ी बहुत बची है उसको हम भी कप केक में कहीं पे यूज़ कर लूँगी और जो थोड़ी सी क्रीम और बच जाएगी उसको मैं केक के ऊपर यूज़ कर लूँगी।
बाकी मेरे चैनल पे और भी काफ़ी सारी वीडियोस हैं तो आप वो भी देख सकते हो। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब ज़रूर सब्सक्राइब करना और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना, जिससे कि मेरे आने वाली वीडियो की सारी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए यहाँ पे कपकेक को भी कंप्लीट कर लेते हैं। और मैंने यहाँ पे लिया है नूर का फोर्टी सिक्स नंबर वाली नोज़ल, उससे मैं कहीं कहीं पे स्टार वगैरह बना दूँगी। जहाँ पे भी मुझे लग रहा है स्पेस खाली है तो वहाँ पे मैं यूज़ कर लूँगी। मैंने यहाँ पे आपको सारी नोज़ल मैंने कौन कौन सी यूज़ किया है वो मैंने आपको बता दिया है, एन वन सिक्स बी और नूर का फोर्टी सिक्स नंबर वाली नोज़ल। तो चलिए यहाँ पे जो क्रीम वर्क है वो लगभग हमारे केक में हो चुका है। अब इसके ऊपर मैं थोड़ी सी स्प्रिंकल यूज़ करने वाली हूँ, जिससे कि जो हमारा केक है वो दिखने में अच्छा लगे। तो पहले ना मैं यहाँ पे वैसे मैंने अपनी फ्रेंड से पूछा नहीं था कि मुझे इसके ऊपर क्या लिखना है, माँ लिखना है कि मम्मी लिखना है कि मॉम लिखना है। बस फ़ोटो में मॉम था तो मैंने सोचा चलो मॉम ही लिख देते हैं। तो मॉम का जो मॉम का जो लेटर है ये मैंने फॉन्डेंट से बनाया था, आप चाहो तो चॉकलेट से भी बना सकते हो। फॉन्डेंट से मैंने यहाँ पे कटिंग कर लिया था और थोड़ा सा मैंने इसके ऊपर ये गोल्डन वाली जो कलर होती है उससे मैंने इसके ऊपर थोड़ा सा कलर कर दिया कि थोड़ा सा हाईलाइट हो जाएगा ना तो दिखने में अच्छा लगेगा। और क्या था ना कि यहाँ पे मैंने मॉम तो कटिंग कर लिया और उसके बाद मुझे ना या केक के ऊपर जो था वो शिफ्ट ही नहीं हो रहा था और आप देख सकते हो कि किस तरीके से मुझे यहाँ पे क्रीम को हटाना पड़ा। तो फिर क्या करती मैं, टूथपिक लिया और उससे मैंने यहाँ पे क्रीम को हटाया, जिससे कि जो केक का लुक है वो दिखने में बिल्कुल भी ख़राब ना लगे। तो ये गलती हो गई मुझसे, मुझे पहले यहाँ पे लेटर रख लेना चाहिए था, उसके बाद मुझे यहाँ पे क्रीम वर्क करना चाहिए था। बट कोई बात नहीं, फिर भी यहाँ पे मैंने चीज़ों को अरेंज कर लिया। तो टूथपिक की सहायता से मैंने एक्स्ट्रा क्रीम जो थी वो हटा ली और बाकी ब्रशेस की सहायता से मैंने क्या किया, क्रीम को अच्छे से लेवल कर दे जिससे कि पता ना चले। बाकी स्प्रिंकल वगैरह मैंने इसके ऊपर यूज़ कर लिया और इसके, इस कप केक के ऊपर ना पीच कलर वाली क्रीम मैंने नहीं यूज़ की, तो मैंने सोचा चलो इसके ऊपर एक बटरफ्लाई रख देते हैं। वैसे पिक्चर में बटरफ्लाई नहीं थी, बट मैंने सोचा चलो इसके ऊपर यूज़ करके देखते हैं, अच्छा लगेगा तो ठीक है। और अच्छा लग रहा था दिखने के बाद, आपको कैसा लग रहा है ये आप comment करके बताइएगा। एक मैं यहाँ पे लगा दूँगी हैप्पी बर्थडे का टैग और थोड़ा सा इसके ऊपर हम कर देंगे सिल्वर वाली स्प्रे, जिससे कि थोड़ी सी इसके ऊपर शाइन आ जाए और दिखने में ये काफ़ी खूबसूरत सा लगे, शाइनी सा लगे और हल्का हल्का शाइन करे। तो इसको मैं नॉर्मल नॉर्मल बॉक्स में ही पैक करने वाली हूँ और ये वन के जी का बॉक्स है जो आप देख सकते हो, टेन बाई टेन का है और जो मेरी बोर्ड है वो भी टेन बाई टेन की है। तो ये वन के जी का बॉक्स है, इसमें मैं इसमें मैं वन के जी का जो केक है वो मैं देती हूँ अपने कस्टमर को। तो यहाँ पर मैं आपको रख के दिखा देती हूँ कि इस तरीके से मुझे ये कस्टमर को देना है, अपनी फ्रेंड को देना है। बाकी मैं इसको जा रही हूँ वापस से फ्रिज में रखने के लिए कि जो केक है वो अच्छे से ठंडा हो जाए। तो फाइनल जो हमारा केक का लुक है वो यही होने वाला है। कलर आप देख सकते हो कितना प्यारा कलर लग रहा है और एक्चुअल में जो हमारे केक का लुक, केक का जो कलर था ना वो यही है। लुक वाइज में भी काफ़ी अमेजिंग है। कॉम्बो केक के साथ केक एंड कप केक के साथ काफ़ी प्यारा केक है। और ये जो केक ऑर्डर था, इस तरीके का केक ऑर्डर मैंने ये पहली बार कंप्लीट किया है, जिसमें मुझे कप केक भी देना पड़ा और ये केक भी देना पड़ा।
तो comment करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये केक की डिज़ाइन कैसी लगी। वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, comment कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलते हैं अगले नए वीडियो में नई केक की डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।